दोस्तों ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में हम बात करेंगे उन सभी चीज़ों के बारे में जो कि Maldives के द्वारा India से खरीदी जाती है या फिर इंपोर्ट कराई जाती है। लेकिन अगर सबसे पहले बात करें India और Maldives की जी डी पी के बारे में, तो मैं आपको बता दूं कि India की G D P three point seven five trillion dollar देखने को मिलती है। वहीं Maldives की जी डी पी केवल six point five billion dollar देखने को मिलती है। यानी कि दोनों देशों की जी डी पी में हमें जमीन आसमान का अंतर देखने को मिलता है। क्योंकि मैं आपको बता दूं कि Maldives की जितनी जी डी पी है उससे दस गुना ज्यादा भारत के लोग विदेश घूमने में खर्च कर देते हैं। इसी से आप आइडिया लगा सकते हैं कि Maldives की जी डी पी कितनी ज्यादा कम है, क्योंकि भारत के लोग फॉरेन कंट्रीज में घूमने में हर साल पैंसठ बिलियन डॉलर खर्च कर देते हैं। वहीं Maldives की जी डी पी केवल छह पॉइंट पाँच बिलियन डॉलर है। और इसी के साथ मैं आपको बता दूं कि Maldives की इकोनॉमी टूरिज्म पर काफी ज्यादा डिपेंड करती है, क्योंकि Maldives की जी डी पी का अट्ठाईस परसेंट हिस्सा केवल टूरिज्म सेक्टर से आता है। लेकिन दोस्तों अगर बात करें कि Maldives के द्वारा India से किन चीजों को इंपोर्ट कराया जाता है या फिर क्या क्या सामान India से खरीदा जाता है, तो मैं आपको बता दूं कि भारत और Maldives के बीच में लगभग तीस साल पहले एक ट्रेड एग्रीमेंट साइन किया गया था और इस एग्रीमेंट के अकॉर्डिंग Maldives उन सभी चीजों को दूसरे देशों से इंपोर्ट कराता है या फिर खरीदता है जो खुद Maldives के अंदर नहीं बनाई जाती है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि Maldives के इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट में भी भारत का काफी ज्यादा पैसा लगा हुआ है। अब अगर बात करें कि Maldives भारत से किन चीजों को खरीदता है, तो बेसिकली Maldives के द्वारा भारत से काफी बड़ी मात्रा में चावल, आटा, मसाले, फल, सब्जियां, चीनी, पोल्ट्री प्रोडक्ट, इसके अलावा और भी ऐसे काफी सारे प्रोडक्ट हैं जो Maldives India से खरीदता है। इसके अलावा Maldives के द्वारा plastic और लकड़ी से बनाए गए सामान को भी भारत से ही इंपोर्ट कराया जाता है। स्पेशली जो scrap metal होते हैं उनको Maldives के द्वारा India से काफी बड़ी मात्रा में इंपोर्ट कराया जाता है। और अगर बात करें दूसरे कुछ और प्रोडक्ट के बारे में, तो Maldives India के ऊपर engineering goods के ऊपर भी काफी ज्यादा डिपेंडेंट है, क्योंकि Maldives के द्वारा India से काफी बड़ी मात्रा में इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट को भी इंपोर्ट कराया जाता है, जैसे कि pharmaceutical, radar equipment, rock boulder या फिर cement. तो इस प्रकार के जो engineering goods होते हैं उनके लिए Maldives India के ऊपर काफी ज्यादा डिपेंडेंट है। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको बता दूं कि भारत के द्वारा Maldives को काफी ज्यादा लोन्स भी दिए गए हैं, क्योंकि Maldives में आपको काफी बड़ी संख्या में बीच देखने को मिलेंगे जहां पर टूरिस्ट के लिए काफी डेवलपमेंट की भी जरूरत होती है और इसी डेवलपमेंट के लिए Maldives के द्वारा India से कई लोन्स भी लिए गए हैं। अब दोस्तों मैं आपको एक डेटा के बारे में बताता हूं जिसके बारे में जानकर आपको India और Maldives के बीच का जो डिफरेंस है वो साफ देखने को मिलेगा। तो अगर बात करें कि दो हज़ार तेईस में Maldives ने भारत से कितना सामान खरीदा था, तो दो हज़ार तेईस में Maldives ने भारत से इकतालीस करोड़ डॉलर का सामान खरीदा था, जबकि भारत ने दो हज़ार तेईस में Maldives से केवल बासठ लाख डॉलर का सामान खरीदा था। और अगर बात करें दो हज़ार बाईस के बारे में, तो दो हज़ार बाईस में Maldives ने भारत से लगभग पचास करोड़ डॉलर का सामान खरीदा था, लेकिन दो हज़ार बाईस में भी भारत ने Maldives से केवल बासठ लाख डॉलर का ही सामान खरीदा था। तो जैसा कि हमने देखा कि Maldives के द्वारा भारत से जिन सामान को इंपोर्ट कराया जाता है उनकी कीमत हमें करोड़ों डॉलर में देखने को मिलती है।
वहीं भारत के द्वारा जो मालदीव से इंपोर्ट कराया जाता है उसकी कीमत केवल कुछ लाख डॉलर्स में ही देखने को मिली है। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि Maldives की इकोनॉमी सबसे ज्यादा टूरिज्म सेक्टर पर निर्भर करती है, ऐसे में एक डेटा के अकॉर्डिंग मैं आपको बता दूं कि दिसंबर दो हज़ार तेईस तक Maldives में टोटल सत्रह लाख सत्तावन हजार टूरिस्ट घूमने आए थे, जिसमें से दो लाख दस हजार टूरिस्ट केवल भारत से आए थे। ऐसे में दोस्तों अगर भारत के टूरिस्ट के द्वारा मालदीव जाना बंद कर दिया जाता है तो उसके कारण Maldives को काफी ज्यादा नुकसान हो सकता है। तो वेल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। I hope you like the video. तो फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।